Hello friends, welcome to misha's kitchen. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एकदम साउथ इंडियन स्टाइल में एकदम प्रॉपर तरीके से dosa batter बनाना। तो इस dosa batter बनाने के लिए मैं आपको जो भी सामान बताने जा रही हूँ तो इस तरह से है। सबसे पहले मैं लेने वाली हूँ ये उड़द दाल। उड़द दाल ले रही हूँ मैं एक कप। उड़द दाल के बाद मैं उसी सेम कप से मैं लेने वाली हूँ ये तीन कप राइस या तीन बोल राइस। आप जिस भी कप से या जिस भी बोल से मेज़र कर रहे हैं वो सेम ही होना चाहिए इस दाल के लिए और राइस के लिए। और इनका जो रेशियो होगा वो होगा थ्री इस टू वन, यानी three cup of rice and one cup of urad dal. और नेक्स्ट जो वो है हमारा ये पोहे। ये पोहा हम जनरली घर में यूज़ करते हैं, तो इसको मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ। और ये है चना दाल। चना दाल हम ले रहे हैं वन टेबल स्पून, यानी कि जो हमारा घर का नॉर्मल खाने का बड़ा चम्मच होता है उसका वन टेबल स्पून। और ये मैं ले रही हूँ टू टीस्पून, टू टीस्पून छोटा वाला चम्मच जो हमारा, उसे मैं ले रही हूँ ये टू टीस्पून मेथी दाना। मेथी दाना को आप बिल्कुल भी स्किप मत करिए। मेथी दाना से जो है इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर भी आता है और इसका टेक्सचर भी बहुत अच्छा बनता है। तो ये सारे जो इंग्रेडिएंट्स मैंने आपको बताए हैं इनमें से आप कोई भी स्किप मत करिए। और इसके बाद हम इन सबको एक बोल में शिफ्ट कर लेते हैं।
तो मैंने यहाँ पर एक बोल ले लिया है। अब मैं सबसे पहले इसमें ले रही हूँ राइस, अपना तीन कप राइस। इसके बाद मैं इसमें लेने वाली हूँ एक कप उड़द दाल। तो मैं अब इसमें ऐड कर रही हूँ उड़द दाल। उड़द दाल ऐड करने के बाद मैं इसमें डालूँगी अपना पोहा। हाफ कप लिया है मैंने ये पोहा। और इसके बाद मैं ले रही हूँ इसमें हाफ कप चना दाल। चना दाल के बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ अपना मेथी दाना। और अब हम इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे पानी डाल के। कम से कम हम इसको थ्री फोर टाइम्स अच्छे से वॉश करिए, जिससे कि ये एकदम अच्छे से क्लीन हो जाए। उसका कलर भी बहुत अच्छा आता है यदि हम इसको अच्छे से वॉश करते हैं तो। तो प्लीज़ इसे बहुत अच्छे से वॉश करिए। तो मैंने इसको थ्री फोर टाइम्स वॉश कर लिया है और ये मेरा इस तरह से हो गया है। अब मैं इसको फोर फाइव आवर्स के लिए पानी में सोक करूँगी। तो इसके लिए हम पानी थोड़ा ज़्यादा ही लेंगे, जस्ट डबल लेना है इस क्वांटिटी से, क्योंकि ये राइस करेगा इसलिए इसको हमें ज़्यादा ही लेना पड़ेगा पानी। अब मुझे सिक्स आवर्स कंप्लीट हो गया है। तो अब मैं देखती हूँ ये कैसा हुआ है। ये देखिए कितने अच्छे से सोक्ड हो गया है हमारा राइस और दाल और ये मिक्सचर सारा। तो अब मैं इसे एक मिक्सर ग्राइंडर में शिफ्ट कर लेती हूँ। तो मैं इसे शिफ्ट कर लेती हूँ एक ग्राइंडर में।
और इसका मैं एक फ़ाइन पेस्ट बना लूँगी। तो ये हमारा पेस्ट बनकर रेडी हो गया है, एकदम स्मूथ। देखिए इसका टेक्सचर कितना अच्छा आया है। अब मैं इस पेस्ट को कवर कर कर फिर से सिक्स आवर्स के लिए रख दूँगी, जिससे कि ये अच्छे से फर्मेंट हो सके, ये राइस कर सके। तो इसको मैं रख देती हूँ सिक्स आवर्स के लिए। तो अब हमारा सिक्स आवर्स एकदम कंप्लीट हो गया है। तो हम इसको ओपन करके देखते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा जो बैटर है वो कितना अच्छे से राइस कर गया है। जैसा हमको चाहिए एकदम वैसे ही हुआ है। और ये बैटर हमारा एकदम रेडी है डोसा इडली बनाने के लिए। और इसमें हम अब सॉल्ट ऐड कर सकते हैं। सॉल्ट मैंने पहले ऐड नहीं किया था।
तो अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ नमक के साथ। सॉल्ट हमेशा बाद में ही ऐड करिए, जब भी आप डोसा या इडली या जो भी आप बनाने जा रहे हो, पहले कभी भी ऐड मत करिए।
तो ये बैटर बनकर हमारा रेडी हो चुका है। तो यदि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए।